Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Hello traders, welcome to CPR trading YouTube channel. CPR trading YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि फुल चार्ट लर्निंग कोर्स हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। अगर इस वीडियो को आप लास्ट तक देख लिए तो आपको चार्ट लर्निंग में एक भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला, ठीक है। मैं सारा टॉपिक इसमें कवर किया हूँ, इसलिए I hope आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर से जरूर दबा लें, क्योंकि मैं जो भी वीडियो लाऊँ सब आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपना टाइम फ्रेम के ऊपर, ठीक है। टाइम फ्रेम क्या होता है और कौन-कौन सा टाइम फ्रेम किसे यूज़ करना चाहिए, ठीक है, वो सब, सब कुछ हम लोग देखने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, टाइम फ्रेम का मैं अगर बात करूं तो टाइम फ्रेम वो होता है कि अगर आप चार्ट खोलते हो, ठीक है, ट्रेडिंग करने के लिए अगर चार्ट, चार्ट खोलते हो तो क्या आप इन्वेस्टिंग, इन्वेस्टिंग करते हो, क्या आप स्विंग ट्रेडिंग करते हो, पोजिशनल करते हो या फिर इंट्राडे करते हो, स्काल्पिंग करते हो, क्या करते हो, वो आपके हिसाब से टाइम फ्रेम भी होता है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप इंट्राडे करते हो, मतलब कि आज आप सवा नौ बजे पैसा लगाते हो, मतलब सवा नौ बजे से सवा तीन के बीच में अगर आप पैसा लगाते हो तो सवा नौ से सवा तीन के बजे के बीच में आपको पैसा लगाना भी और मार्केट से निकाल भी लेना है। प्रॉफिट हुआ तो प्रॉफिट, लॉस हुआ तो लॉस, ठीक है। इसको इंट्राडे अपन बोलते हैं, ठीक है, जो कि ये है। तो अगर मान लीजिए कि आप इंट्राडे कर रहे हो और अगर आप वन, वन आवर या फिर वन डे का कैंडल देखकर अगर ट्रेड करोगे तो आपको तो चार्ट ही नहीं मिलेगा और आपको ऊपर से ट्रेड ही नहीं मिलेगा। इसके पीछे का लॉजिक क्या है कि वन डे का कैंडल एक दिन में एक ही कैंडल बनेगा, ठीक है, और आपको इसी कैंडल में एंट्री करना तो आप कैसे एंट्री करोगे। तो इसलिए अपन क्या करते हैं कि इंट्राडे ट्रेड करने के लिए अपन पाँच मिनट या फिर पंद्रह मिनट का कैंडल यूज़ करते हैं, ठीक है। और जो स्विंग ट्रेडर्स होते हैं वो क्या करते हैं, डेली कैंडल यूज़ करते हैं या फिर चार घंटा का कैंडल यूज़ करते हैं। और जो पोजिशनल होते हैं, जो कुछ ज़्यादा दिन के लिए पोजीशन बनाना चाहते हैं अपना मार्केट में, ठीक है, वो क्या करते हैं, वीकली वीकली देखते हैं या फिर मंथली देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सिंपल में मैं समझाता हूँ कि एक वीक का अगर ये कैंडल है, ठीक है, एक वीक का ये कैंडल है, तो डेली में ये पाँच कैंडल बनेगा, ठीक है, डेली में ये पाँच कैंडल बनेगा। और, और वही अगर मंथली में आ जाए तो चार वीक का जो होगा वो मंथ का एक कैंडल बनेगा, ठीक है। तो सारा का कैलकुलेट करके फाइनली वही बनता है, ठीक है। I hope आपको इतना कुछ समझ में आ रहा होगा। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि आप कभी भी चार्ट देखो, ठीक है, always start looking chart with higher time frame, ठीक है। आप कभी भी चार्ट देखो, आप कुछ का भी एनालिसिस करो, बैक टेस्टिंग करो या फिर ट्रेड लो, तो आप हमेशा हायर टाइम फ्रेम से लो। जैसे कि आप क्या करो कि वीकली सीपीआर या मंथली सीपीआर लगा लो अपने चार्ट पे, या, या फिर आपको सीपीआर का नॉलेज नहीं है, ठीक है, तो मेरा चैनल, चैनल में आप वीडियो चेक कर सकते हो, आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा। और आपको अगर इस चीज़ पे नहीं देखना है तो आप क्या करो कि जो भी आपका एनालिसिस का तरीका है उस पर आप क्या करो, मंथली मंथली चार्ट लगाओ और वीकली चार्ट लगाओ। और जैसे ही आप मंथली और वीकली चार्ट लगाओगे तो वहाँ से आप ट्रेंड देखो मार्केट का, ठीक है, कि मार्केट अप ट्रेंड में है या फिर मार्केट डाउन ट्रेंड में है, आपको ट्रेंड पता चलेगा मंथली और वीकली से। और फाइनली आपको ट्रेड कहाँ पे लेना, अगर आप इंट्राडे करते हो तो पाँच मिनट का चार्ट पे, ठीक है। I hope आपको इतना कुछ समझ में आ रहा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं।
अगर मैं नेक्स्ट का बात करूँ तो ये क्या है friend, demand and supply zone, ठीक है। डिमांड और सप्लाई बहुत बड़ा चीज़ होता है, ठीक है। मार्केट में इंडिकेटर फेल हो जाएगा, सब कुछ फेल हो जाएगा, लेकिन डिमांड और सप्लाई है ये हमेशा मार्केट में रहेगा, क्योंकि ये ऐसा price action है कि ये ड्राइव कैसे होता है, वॉल्यूम से और प्राइस से ड्राइव होता है, ठीक है। और वॉल्यूम और प्राइस से मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वॉल्यूम मार्केट में जब आता है तभी मार्केट नीचे आता है और तभी मार्केट ऊपर जाता है, ठीक है। मैं वॉल्यूम भी कवर किया हूँ तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। और अगर डिमांड सप्लाई के ऊपर आपको बहुत अच्छा से वीडियो सीखना है और जानना है तो मैं यहाँ आई बटन में डाल दूंगा, आप लोग यहाँ जाकर देख सकते हो, ठीक है, आपको यहाँ पे मिल जाएगा। चलिए अब मैं इसमें बताना चाहता हूँ आपको, थोड़ा मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा क्योंकि मैं इसके ऊपर बहुत अच्छा सा वीडियो बना चुका हूँ, डेडिकेटेड वीडियो है, आप लोग जाकर देखना, आप लोगों को मज़ा आ जाएगा वीडियो देखकर। मैं नॉर्मल वे में समझा देता हूँ। देखिए फ्रेंड, डिमांड जो होता है उसका मतलब क्या होता है, अगर आप सिंपल वे में समझोगे तो सपोर्ट, ठीक है, और जो सप्लाई होता है उसका सिंपल वे में मतलब क्या होता है, रेसिस्टेंस, ठीक है, आप समझ गए। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा तो पहले ये क्या था, डिमांड था, डिमांड ब्रेक हुआ, फिर से नीचे डिमांड था, डिमांड ब्रेक हुआ, फिर से नीचे डिमांड था, वहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया, और जब डिमांड ब्रेक हुआ तो ये क्या बन गया, सप्लाई। सप्लाई से मार्केट क्या करेगा, रेसिस्टेंस फेस करेगा, नीचे आएगा, और ये नीचे क्या था, डिमांड, डिमांड ने मार्केट सपोर्ट लेता है, सप्लाई को ब्रेक करता है, ऊपर जाता है, और मार्केट इसी वे में घूमते रहता है, ठीक है। अगर आपको पूरा वीडियो देखना है तो आई बटन में जो आपको वीडियो मिला उसमें आप देख सकते हो। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं वॉल्यूम के ऊपर, ठीक है। वॉल्यूम आप ध्यान से समझना क्योंकि ये वॉल्यूम हर जगह यूज़ होता है। आप इंट्राडे करो, पोजिशनल करो, स्विंग करो, इन्वेस्टमेंट करो, कुछ भी करो, वॉल्यूम बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वॉल्यूम आपको पता चल जाएगा तो आपको ये पता होगा कि मार्केट में अभी बायर है या फिर सेलर है, ठीक है। मार्केट अभी कौन सा चला रहा है, कौन मार्केट को ऑपरेट कर रहा है, अभी आपको पता चल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अपन क्या करते हैं, अपन एक एक करके धीरे धीरे सीखते हैं। वॉल्यूम प्राइस इंटरप्रिटेशन क्या क्या होता है, देखिए अगर प्राइस बढ़ रहा और साथ में वॉल्यूम भी बढ़ रहा तो इसका मतलब क्या है, मार्केट में बुलिश है, ठीक है, बुल मार्केट चल रहा है अभी के टाइम पे। और अगर प्राइस घट रहा, प्राइस घट रहा और साथ में क्या हो रहा, volume, price decrease volume increase, तो क्या हो रहा है, ये बियर मार्केट, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा है। जैसे कि प्राइस घटा, वॉल्यूम बढ़ा, प्राइस कब घटेगा, जब मार्केट ऊपर से नीचे आएगा, और जब ऊपर से नीचे आएगा और वॉल्यूम बढ़ रहा, मतलब रेड कलर का जो नीचे वॉल्यूम बनता है वो अगर बढ़ रहा है तो उसका मतलब क्या है, मार्केट वहाँ से नीचे आने वाला है। अब जो थर्ड पॉइंट है इसको आप ध्यान से समझना, प्राइस बढ़ रहा है, ठीक है, लेकिन वॉल्यूम जो है वो डिक्रीज हो रहा, ठीक है, प्राइस इंक्रीज हो रहा, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा, तो ये क्या होगा, fake up move, up move होगा या फिर साइड वे होगा। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा। और लास्ट में क्या है, प्राइस घट रहा और वॉल्यूम भी घट रहा, ठीक है, प्राइस डिक्रीज वॉल्यूम डिक्रीज, तो फेक डाउन वे मूव होगा ये, या फिर साइड वे होगा, ठीक है। इतना आप समझ गए। चलिए आप टेंशन मत लीजिए, आप पूरा वीडियो में बहुत कुछ सीखने वाले हैं, आपको पूरा बेसिक से लेकर एडवांस तक वॉल्यूम समझ में आ जाने वाला है। मैं सब कुछ अच्छे से इसमें डाला हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब अपन क्या सीखते हैं यहाँ पे, Always big breakout start with big volume, ठीक है। मार्केट में कभी बिग ब्रेकआउट स्टार्ट होता है ना तो बड़ा वॉल्यूम से स्टार्ट होता है, ठीक है। इतना आपको समझ में आया। देखिए फ्रेंड्स, ये पहले क्या था, ये डिमांड था। डिमांड इसलिए था क्योंकि मार्केट ऊपर से नीचे आया और यहीं से मार्केट ऊपर चला गया था, ठीक है। और जब डिमांड ये ब्रेक हो गया तो ये क्या बन गया अब सप्लाई, ठीक है। सप्लाई जब बना और मार्केट उसके नीचे था तो यहाँ पे मार्केट जब जाकर फंसा तो ये ग्रीन कैंडल से जब ब्रेक हुआ तो आप नीचे वॉल्यूम देखो कितना बड़ा वॉल्यूम से ये ब्रेक किया, ठीक है। तो इसीलिए लिखा, ऊपर लिखा हुआ है always big breakout start with big volume, ठीक है। जब भी बिग ब्रेकआउट स्टार्ट होगा तो बिग वॉल्यूम से स्टार्ट होगा। देख लीजिए, पहले मार्केट एक ऐसे रेंज में मूव कर रहा था, ठीक है, यहाँ वॉल्यूम आया, कितना अच्छा मार्केट ऊपर गया, ठीक है, आप देख रहे हो। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट स्लाइड में अपन क्या पढ़ने वाले हैं। देखिए friends, in the time of consolidation volume is less, ठीक है, ये तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो आप इस वीडियो से सीख सकते हो, वॉल्यूम देखकर समझ सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, मार्केट एक रेंज में मूव कर रहा था, ठीक है, मार्केट एक रेंज में मूव कर रहा था, इसे ऊपर नहीं जा रहा था ना नीचे जा रहा था, और बहुत दिन तक मार्केट वहीं पे बहुत देर तक मार्केट घूमते रह गया। तो जब ये कंडीशन मार्केट में आता है तो क्या होता है कि अगर आप नीचे वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम भी साइड वे ही मूव करता है, ठीक है। आप यहाँ पे वॉल्यूम देखो और यहाँ का कैंडल देखो, यहाँ पे इतना बड़ा कैंडल क्यों बना, क्योंकि यहाँ पे जो ब्रेकआउट हुआ था, ये जो जोन था इसका ब्रेकआउट दिया था मार्केट, उसके बाद ये कैंडल ब्रेकआउट दिया, फिर मार्केट नीचे आके फंस गया, ठीक है, नीचे आकर फंसा। और यहाँ पे जो आपको इतना बड़ा ब्रेकआउट दिख रहा है, यहाँ पे ब्रेकआउट मिला हुआ है, उसके बाद फिर से मार्केट नीचे आया, यहाँ से रेसिस्टेंस फेस किया, यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज हुआ, फिर मार्केट नीचे गया, ठीक है। इसका पूरा डिटेल है नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, always trend change changing move start with a big volume action, ठीक है। जब भी मार्केट में कोई बिग वॉल्यूम अगर आपको दिखे, या फिर अगर आप कैंडल स्टिक देख रहे हो तो कैंडल स्टिक में आपको दिख जाए कि मूवमेंट हो रहा मार्केट में, तो आप समझ जाइए कि वहाँ पे कैंडल स्टिक का भी मूवमेंट हो रहा है और साथ में वॉल्यूम का भी मूवमेंट हो रहा है। रीज़न क्या है कि अगर यहाँ पे आप देखोगे, ठीक है, तो मार्केट साइड वे चल रहा था, और आप कितना दिन का आप यहाँ देखो, ये वन डे का टाइम फ्रेम लगा हुआ, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम लगा हुआ। तो जब डेली टाइम फ्रेम में आप देख सकते हो कम से कम 20 से 25 दिन मार्केट एक रेंज में मूव किया, तो यहाँ पे आप वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम कितना साइड वे चला पूरा फैब, ठीक है। और वही अगर आप मार्च और अप्रैल का देखोगे, देखिए वॉल्यूम कितना अच्छा से ऊपर नीचे कर रहा था, ठीक है, एकदम अच्छा सा मार्केट में वॉल्यूम ऊपर नीचे हुआ और उसी हिसाब से मार्केट भी रिजल्ट दिखाया अपना, ठीक है। उसके बाद देखते हैं क्या है, volume high at high position, highest position means position cover by big player, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी मार्केट ऊपर जाता है और ऊपर जाने के बाद अगर मार्केट को हाई वॉल्यूम मिलता है, ठीक है, जैसे कि मार्केट यहाँ से ऊपर गया, ठीक है, price action बनाते बनाते price action बनाते बनाते मार्केट ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद इस कैंडल के पास एक वॉल्यूम मिला, ठीक है, इसके नीचे आप देखो यहाँ पे वॉल्यूम मिला जो, और ये वॉल्यूम मिलने के बाद लोगों को पता हो गया था कि जो बिग प्लेयर है वो यहाँ से निकल चुके हैं अपना प्रॉफिट बुक करके, ठीक है। उसके बाद देखिए मार्केट कैसे गिर गया, ठीक है। ये कितना पे बेचा इधर 1720 पे, और मार्केट कहाँ तक आ गया 1475, और भी मार्केट नीचे गया था, ठीक है। इतना आपको दिख रहा कि कैसे मार्केट में मूवमेंट हो रहा है। और ये पर डे का कैंडल है, ठीक है, डेली कैंडल है। यहाँ पे वॉल्यूम आने के बाद देखिए कितना ज़्यादा मार्केट नीचे गया, ठीक है, और कितना दिन तक नीचे गया। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, if during breakout baby candle form then chance of big move is high. ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड, ये बहुत लोगों के साथ होता है, ठीक है, इसलिए इसको आप ध्यान से समझना। बहुत लोग क्या करते हैं कि जब भी मार्केट में ब्रेकआउट होता है और एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बनता है, उसके बाद एक रेड कैंडल जैसे ही बना वो सोचेंगे कि मार्केट यहाँ से अब रिवर्स होगा, वो प्रॉफिट बुक करते हैं और निकल जाते हैं मार्केट से, ठीक है। और उनका मार्केट से निकलते ही बहुत बड़ा मूव एक दे, दे जाता है और वो ग्रेड फियर के चलते मार्केट से निकल चुके होते पहले ही और प्रॉफिट बुक नहीं कर पाते हैं और फिर बाद में रिग्रेट करते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, कैसे होता है, देखिए आप समझिए। इतना बड़ा वॉल्यूम आया इधर, इतना वॉल्यूम देखिए, ब्रेकआउट हुआ वॉल्यूम से, ठीक है। इतना जो कंसोलिडेशन हुआ था वॉल्यूम की वजह से वहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद मार्केट ऊपर गया, ठीक है, मार्केट ऊपर गया, इतना बड़ा मूव दिया, उसके बाद रेड कैंडल आया। तो जैसे ही रेड कैंडल आया अब लोगों को क्या लगने लगा कि मार्केट यहाँ से अब नीचे चला जाएगा, ठीक है। तो ये क्या किया कि आप यहाँ पे देखिए कि वो रेड वॉल्यूम आया, और ये रेड वॉल्यूम आता ही है छोटे छोटे प्लेयर को मार्केट से निकालने के लिए, ठीक है। ये छोटे छोटे प्लेयर को मार्केट से निकाला, इनसाइड कैंडल बना, इसका हाई ब्रेक हुआ, यहाँ चला गया, ठीक है। फिर से यहाँ पे एक कैंडल बना, आप यहाँ पे देखिए फिर से यहाँ पे बना, और उसके बाद फिर अगर वो जो कैंडल बेबी कैंडल में लोग निकलेंगे, विक विक हैंड को अगर लोग निकाल देगा, उसके बाद फिर से मार्केट और ऊपर जाएगा। एक और एग्जाम्पल से अपन समझते हैं। यहाँ पे भी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ क्या होता है, ब्रेकआउट देता है, फिर एक बेबी कैंडल बनाता है यहाँ पे, और छोटा सा यहाँ पे वॉल्यूम आता है। तो जैसे ही छोटा वॉल्यूम आया, अब लोगों को क्या लगा, या तो मार्केट रिटेस्ट करेगा तो मैं और सस्ता में खरीद लूँगा, ठीक है, या तो मार्केट यहाँ से गिर जाएगा। तो यहीं पे प्रॉफिट बुक करते हैं और उन्हें लगता है कि मैं बहुत अच्छा प्रॉफिट बुक करके निकल गया। लेकिन उसके बाद आप यहाँ पे वॉल्यूम देख सकते हो, इतना अच्छा वॉल्यूम है, दो कैंडल ऊपर गया हुआ है, ठीक है। वो अगर निकले होंगे, मान लीजिए कि वो अगर यहाँ पे निकले होंगे तो वो निकले होंगे 350-60 पे, ठीक है, और मार्केट कहाँ तक गया, 520 तक, ठीक है। तो कितना बड़ा वो लॉस लेकर के आया मार्केट से, मतलब कि रिग्रेट कितना बड़ा होने हुआ होगा आप समझ सकते हो। अब चलिए हम लोग सीखने वाले हैं सपोर्ट रेसिस्टेंस और कितने तरह के सपोर्ट रेसिस्टेंस होते हैं। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो एकदम बोरिंग नहीं होगा, आपको बहुत सारे नॉलेजेबल चीज़ मिलेगा, ठीक है। और अगर आपको लाइव मार्केट में ट्रेडिंग चाहिए तो आप हमारे TELEGRAM चैनल पे भी जुड़ सकते हो, वहाँ लाइव मार्केट में आपको ट्रेड मिलेगा और साथ में आप वहाँ ग्रुप में सीख भी सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, सपोर्ट रेसिस्टेंस हम लोग पढ़ते हैं तो सबसे पहला सपोर्ट रेसिस्टेंस में आता है वो है ट्रेंड लाइन, ठीक है। ये देखिए वन डे चार्ट ओपन है HDFC bank का।
मार्केट यहाँ से ऊपर जाता है और इसी पे आके फिर से सपोर्ट लेता है, ठीक है, फिर से ऊपर जाता है और यहाँ आके इसको ब्रेक कर देता है। तो एक तो ये एम पैटर्न दिख रहा है, ये निकला इन ब्रेक हुआ, उसके बाद क्या हुआ है आप ध्यान से देखो तो ब्रेक होने के बाद ट्रेंड लाइन कैसे फॉलो करता है देखिए, या तो आप यहाँ पे एंट्री कर सकते थे इस कैंडल के ऊपर स्टॉप लॉस लगाते हैं, या तो आप रिटेस्ट का वेट करो। तो रिटेस्ट देखिए कितना अच्छा रिटेस्ट दिया है और रिटेस्ट देने के बाद आपका स्टॉप लॉस कितना छोटा हो गया, ठीक है। आपका एंट्री था इधर कहीं, आपका स्टॉप लॉस इतना छोटा बस हो गया और उसके बाद मार्केट बहुत नीचे गया, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अब दूसरा देखते हैं कि support and resistance में दूसरा कौन सा होता है। दूसरा होता है सप्लाई डिमांड, ठीक है। डिमांड सप्लाई मैं आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। अगर उसके ऊपर पूरा वीडियो देखना है तो आप देख सकते हो, जो आई बटन में मैं डाल चुका हूँ, आप चेक कर लेना वीडियो देखने के बाद, ठीक है। पहले ये वीडियो में पूरा सीख लो। देखिए फ्रेंड्स, ये था पहले सप्लाई। सप्लाई इसलिए था क्योंकि मार्केट जब ऊपर जा रहा था तो यहाँ से मार्केट को वो रिवर्स भेज दे रहा था, फिर से ऊपर गया, फिर से भेज दिया, फिर से ऊपर गया तो ये सपोर्ट लेने लगा, ठीक है। और अगले दिन मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो वहाँ से मार्केट फिर से यहाँ पे सपोर्ट आकर लिया, फिर से मार्केट यहाँ पे एक साइडवे जिगजैग बनाया, ठीक है, जिगजैग बनाया, मार्केट फिर से गैप अप ओपन हुआ, गैप अप ओपन होने के बाद ऊपर जाता है और जहाँ पे पहला दिन मार्केट से रेजिस्टेंस लिया था फिर से वहीं से रेजिस्टेंस लेता है और यहीं पे मार्केट आकर क्या करता है, आप कैंडल पे ध्यान दो, ठीक है। बुलिश एनगल्फिंग कैंडल यहाँ पे बनता है, ठीक है। तो मैं आपको पहले ही बता दिया था उसमें कौन कौन सा कैंडल में आपको एंट्री करना होता है जब भी सप्लाई डिमांड चैनल बनता है तो, ठीक है। सप्लाई डिमांड में बुलिश बना, उसके बाद आप देखिए कितना अच्छा खासा हमें मूव मिला है यहाँ पे। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो इसके ऊपर आप पूरा डेडिकेटेड वीडियो देख लेना ताकि आपको समझ में आ जाए। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है फ्रेंड, मूविंग एवरेज, ठीक है। मूविंग एवरेज भी बहुत तरह के होते हैं, वेटेज मूविंग एवरेज होता है, सिंपल मूविंग एवरेज होता है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होता है, और भी बहुत सारे मूविंग एवरेज होते हैं जो लोग लगाते हैं, ठीक है। आप कुछ भी लगा सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे मैं जो लगाया हूँ फिफ्टी मूविंग एवरेज लगाया हूँ, ठीक है। और फिफ्टी मूविंग एवरेज जो है वो सिंपल फिफ्टी मूविंग एवरेज है, ठीक है। तो मूविंग एवरेज मैं बता दूँ, सिंपल मूविंग एवरेज है, ये वन आवर का चार्ट है और एच डी एफ सी का है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है। अब देखिए मैं आपको क्यों दिखाना चाह रहा हूँ कि रेसिस्टेंस का सपोर्ट का कैसे काम करता है। जब ये नीचे आ रहा है यहाँ से फिफ्टी एस में, तो ये क्या कर रहा है, रेसिस्टेंस का काम कर रहा है, ठीक है। मार्केट जब ऊपर जा रहा, रेसिस्टेंस लिया, नीचे आ गया, फिर से मार्केट ऊपर गया, रेसिस्टेंस लिया, नीचे आ गया, और जब यहाँ से मार्केट टर्न करने लगा तो ये बन गया सपोर्ट, ठीक है। सपोर्ट लिया, मार्केट फिर से ऊपर चला गया। तो एक जो हमारा ये भी होता है मूविंग एवरेज, वो भी हमारा support and resistance का बहुत अच्छा मार्केट में वर्क करता है। अब नेक्स्ट क्या है फ्रेंड, नेक्स्ट है फिब रिट्रेसमेंट। फिब रिट्रेसमेंट भी एक ऐसा चीज़ है कि अगर आपको पता होगा तो आप बहुत अच्छे से मार्केट में ट्रेड कर सकते हो। देखिए वन आवर का चार्ट है ये, ठीक है। वन आवर का चार्ट मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आप प्रॉफिट खुद समझ सकते हो कितना बड़ा प्रॉफिट आपको मिलता है मार्केट से, ठीक है। देखिए मार्केट में ये डे था, डे हाई था और ये था डे लो, ठीक है। और जब मैंने डे हाई डे लो को बनाया तो मार्केट जब ऊपर से नीचे गिरा तो अब मुझे पता ये करना है कि मार्केट कहाँ तक ऊपर जाएगा।
क्या ये पूरा वी वी सेफ रिकवर हो जाएगा या तो फिर आधा जाएगा फिर से नीचे आएगा। तो इसके लिए अपन फिब रिट्रेसमेंट यूज़ करते हैं। तो जब मैं फिब रिट्रेसमेंट यूज़ किया तो 61.8% और 50% जो होता है वो एक गोल्डन रेशियो होता है, और वो मार्केट बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है उसको, और उससे बहुत ज़्यादा सपोर्ट रेसिस्टेंस का वर्क होता है मार्केट में। तो अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ से मार्केट रेसिस्टेंस लिया, यहाँ से मार्केट रेसिस्टेंस लिया और यहाँ से रेसिस्टेंस मार्केट लिया, ठीक है। तो कितना घंटा रेसिस्टेंस ले चुका है आपको पता चल रहा है। अब देखिए कि जैसे ही यहाँ से रेसिस्टेंस लिया, अब आपको या तो यहाँ पे एसएल डाल देना था या तो इसके ऊपर एसएल डाल देना था। सबसे सिंपल होता 61.8% के ऊपर आप एसएल डाल देते हैं, ठीक है। देखिए आपका एंट्री कितना पे है, 1351 पे, मान लीजिए 1350 पे, 1350 पे आपका एंट्री है और आपका एसएल कितना है 1365, ठीक है। 15 रुपया का आपका एसएल है और आप टारगेट देख लो 1295, ठीक है। तो इतना बड़ा आपको टारगेट मिल गया। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, सीपीआर। सीपीआर भी एक ऐसा चीज़ है ना जो आपको एक सपोर्ट रेसिस्टेंस का काम करके मार्केट में देगा हमेशा, ठीक है। जैसे आपको मैं दिखाने के लिए एक एग्जांपल डाला हूँ यहाँ पे कि जब भी ऊपर से मार्केट नीचे आया ना तो सीपीआर के जब मार्केट नीचे आ गया तो सीपीआर अब रेसिस्टेंस का काम करेगा। ये जो ब्लू लाइन आपको दिख रहा है ना ये सीपीआर है। तो जब भी मार्केट उससे नीचे रहेगा तो ये रेसिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए दिन भर मार्केट नीचे चला, फिर से ऊपर जाना चाहा रेसिस्टेंस का काम किया, फिर से ऊपर जाना चाहा रेसिस्टेंस का काम किया और मार्केट नीचे ही रह गया, ठीक है। तो सीपीआर भी बहुत अच्छा रेसिस्टेंस सपोर्ट का काम करता है और अगर सीपीआर के ऊपर मार्केट है तो ये सपोर्ट का काम करेगा, उसके नीचे मार्केट है तो रेसिस्टेंस का काम करेगा। और मैं जो TELEGRAM पे अपना चैनल बनाया हूँ उसमें सब कुछ मैं सीपीआर के बारे में सब कुछ पढ़ाता हूँ और सिखाता हूँ आप लोगों को, भी फ्री में आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हो। देखिए अब हम लोग बात करने वाले स्टॉप लॉस, जो बहुत लोगों के साथ प्रॉब्लम होता है और उन्हें नहीं पता होता कि हमें स्टॉप लॉस क्या लगाना है, कितना लगाना है, और बहुत सारे लोग बिना स्टॉप लॉस का ही ट्रेड करते हैं। इसलिए लिखा हुआ every type of traders must follow SL in any condition because bull market only over only 40% stock recover, ठीक है। समझ में आ गया आपको ये चीज़। अब देखिए आपको डिसाइड करना है कि आप किस टाइप के ट्रेडर्स हो, पोजिशनल हो, स्विंग हो, इंट्राडे हो, ठीक है, या फिर बीटीएसटी करते हो, मतलब बाय टुडे सेल टुमारो, ठीक है। अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हो, आपके हिसाब से अगर आपको पता है कि आप कौन से वे में ट्रेडिंग करते हो, तो आपको अपने कैपिटल का 20 से 25% का ऐसा लगाना है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। उसके बाद अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हो तो 5 से 7%, और बहुत लोग हमारे चैनल पे जो है वो इंट्राडे करते हैं तो 1 से 2% का उससे बस एसएल लगाना होता है। आप ज़्यादा एसएल मत लगाना मार्केट में, ठीक है। आपको एसएल में समझा दिया। अब चलिए पोजीशन साइजिंग पे चलते हैं कि हमें कितना लॉट पे काम करना होता है या फिर कितना क्वांटिटी हमें बाई करना होता है, ठीक है।
Your position size neither too big nor too small, ना ही आपका पोजीशन साइजिंग बहुत ज़्यादा होना चाहिए ना बहुत कम होना चाहिए। रीज़न क्या है ना फ्रेंड, क्योंकि लोग साइकोलॉजी को मार्केट में छोड़ देते हैं, ठीक है। आपको भी पता होगा, आपके साथ भी लाइफ में ऐसा हुआ होगा, मेरे साथ भी ऐसा हुआ कि जो हम लोग बिगनर्स ट्रेडर होते हैं ना, वो क्या करते हैं स्टार्टिंग में कि एक TELEGRAM चैनल से दूसरे TELEGRAM चैनल, दूसरे TELEGRAM से तीसरे TELEGRAM चैनल और एक यूट्यूब से दूसरे यूट्यूब भी भटकते रहते हैं। रीज़न क्या है कि हम लोग एक मैजिक खोजना चाहते हैं कि कोई भी एक ऐसा मैजिक मिल जाए जिससे हम लोग 90% दिन ट्रेड करें और उसमें हम लोग प्रॉफिट कर सकें। जैसे मान लीजिए कि 200, मैं एग्जांपल लेता हूँ, 264 दिन पूरा ट्रेडिंग हो रहा एक साल में, ठीक है। तो लोग क्या सोचते हैं कि 264 में मैं 250 दिन प्रॉफिट कर लूँ, ठीक है, 264 में 250 दिन मैं प्रॉफिट करूँ, मैं प्रॉफिटेबल बन बन जाऊँ और मैं जितना आज तक लॉस किया हूँ सब कुछ मैं रिकवर कर लूँ। लेकिन मैं आपको सही बता दूँ कि अगर आप अपना साइकोलॉजी पे ध्यान दोगे और हमारे चैनल पे जुड़ के अगर आप साइकोलॉजी पे काम करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे जुड़ जाओ, वहाँ पे मैं आपको सब कुछ फ्री में बता दूंगा, ठीक है। तो अगर आप साइकोलॉजी पे काम कर लिए तो आपको प्रॉफिट ये हो जाएगा, आपके लिए फ़ायदेमंद ये हो जाएगा कि अगर 264 दिन में, ठीक है, 264 दिन में अगर आप 150 दिन प्रॉफिट करते हो बस, ठीक है, तो जितना आपका पुराना लॉस है सब रिकवर हो जाएगा, बस इतना ही में। रीज़न क्या है, आप कितना रिस्क टू रिवार्ड लेते हो, ठीक है, डिपेंड इसमें करता है। क्योंकि जो मैं सिखाता हूँ सीपीआर वगैरह जो भी चीज़ मैं सिखाता हूँ उसमें आपको कभी वन इस टू वन जल्दी नहीं मिलेगा, ठीक है, हमेशा आपको one is to three, one is to four, one is to eight, one is to ten ही मिलेगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा ना कि आपका लगाना है, जैसे मान लीजिए कि आपका लॉस होने वाला 100 रुपया, तो आपको आने वाला है 600 रुपया, ठीक है। तो इससे अच्छा कौन सा सेटअप हो सकता है? तो इसमें क्या है, मैं आपको क्या बताया कि 264 दिन में अगर आप 150 दिन आप प्रॉफिट करते हो साल भर में, तो आपका जितना आज तक लॉस हुआ सब रिकवर कर लोगे। बस आपको साइकोलॉजी अपना सुधारना है, इसके पीछे नहीं भागना है कि कौन सा सेटअप अच्छा है। दुनिया का कोई सेटअप ऐसा नहीं है जो आपको कभी लॉस नहीं देगा, ठीक है। कुछ भी हो आपको लॉस देगा ही, क्योंकि अगर लॉस नहीं देता तो जो भी इंसान आपको सिखा रहा वो इंसान कभी लॉस नहीं करता, ठीक है। आप ये चीज़ समझ के रखो। और मान लीजिए कि कोई ऐसा सेटअप दुनिया में होता जो 100% होता, ठीक है, कि वो कभी लॉस नहीं देता, कोई भी सेटअप कितना बड़ा भी ट्रेडर हो दुनिया में, कोई ऐसा सेटअप उसके पास होता जो 100% दिन प्रॉफिट देता, तो वो मान लीजिए कि बहुत बड़ा इंसान है, 25-30 करोड़ उसके अकाउंट में है, तो 25-30 करोड़ लगाकर एक दिन में ही क्यों नहीं उसको डबल कर लेगा, क्यों नहीं उसको 50 करोड़ कर लेगा एक ही दिन में, क्यों नहीं लगाता वो अपना ये जो है कैपिटल, वो पोजीशन साइजिंग पे क्यों ध्यान रखता है अपना। रीज़न ये है ना कि सब कुछ साइकोलॉजी होता है, कोई ऐसा जादू मार्केट में नहीं है जो आपको एक दिन, दो दिन, पाँच दिन में अमीर बना देगा, ठीक है। तो आपको पोजीशन साइजिंग पे ध्यान रखना, ना कम ना ज़्यादा। और ये कम और ज़्यादा इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपका पोजीशन साइजिंग ज़्यादा है तो आपके अंदर फियर आएगा, ठीक है, फियर आएगा कि अगर मार्केट नीचे आएगा तो क्या होगा, नीचे आएगा तो क्या होगा। और अगर तो आपके पास पोजीशन कम है, ठीक है, आपको मान लीजिए कि 500 क्वांटिटी खरीदना था, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, और आपने 50 क्वांटिटी खरीदा, तो जब आप प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हो तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि मैं 500 क्वांटिटी बुक करता तो मैं इतना पैसा कमा लेता यहाँ पे, और अगले ट्रेड में क्या होगा कि जहाँ पे आपको लॉस होने वाला है ट्रेड में, वो ट्रेड में आप 500 क्वान्टिटी ले लोगे, ठीक है। तो जितना दिन में आप प्रॉफिट किए थे सारा मार्केट को दे चुके हो, ऊपर से अपने अकाउंट से भी दे चुके हो। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। देखिए फ्रेंड, अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हो तो allocate ten to fifteen percent fund in one stock, ठीक है। 10 से 15% ही अपना स्टॉक में फंड डालो, ठीक है। अगर स्विंग ट्रेडर हो तो 20 से 25%, इंट्राडे हो तो 20 से 25%, ठीक है। All calculation is based on risk management. इसका मतलब क्या है मैं समझाता हूँ, मैं इंट्राडे के लिए समझाता हूँ। मान लीजिए कि आपके अकाउंट में 1 लाख रुपए हैं, ठीक है। तो लोग क्या सोचेंगे कि मैं पहले 4 लाख रुपए 5 लाख रुपए लॉस कर चुका हूँ, मैं 1 लाख लगाता हूँ, पर डे बीस हज़ार रुपया अर्न करूँगा और मैं जल्दी से जल्दी इसको कवर कर लूँगा। ये कभी नहीं होगा, आप इसके पीछे भागना ही मत। जितना आपका कैपिटल आप घर बेच दोगे, सब बेच दोगे, कुछ नहीं आने वाला, ठीक है। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आपको क्या करना है, 20 से 25% फंड यूज़ करना है। आपके अकाउंट में अगर 1 लाख रुपए है तो आपको पर डे ट्रेडिंग करना है 20 से 25 हज़ार से, बस। अगर इसमें 2 लॉट आए, 4 लॉट आए, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपको इससे ऊपर जाना ही नहीं है, 20 से 25 हज़ार से ऊपर, ठीक है। आपके पास 1 लाख रुपया है तो उसी हिसाब से आपके पास जितना कैपिटल है उसका 20 से 30% कर लेना। ऐसा मत करना आप कि अगर आपके पास 10,000 कैपिटल है उसका अगर आप 20% लगाने लगोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, वैसे आप ट्रेडिंग नहीं कर पाओगे option में, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अपन आते हैं टारगेट पे, ठीक है। जो चीज़ मैं आपको बताया था वो चीज़ आपको यहाँ पे अभी समझ में आ जाएगा। देखिए, target must be based on good risk to reward, normally one is to two, ठीक है। If you simply follow one is to two then you need to correct forty percent time, then also you made a lot. ये बहुत बड़ी लाइन है, आप ध्यान रखना इस लाइन को, ठीक है। कि अगर आपका risk to reward one is to two भी है और आप 40% डे अगर ट्रेड करते हो, मतलब जितना भी ट्रेड करते हो उसमें से अगर 40% डे अगर आप प्रॉफिटेबल रहते हो तो सारा आप प्रॉफिटेबल पूरा साल प्रॉफिटेबल में ही रहोगे, ठीक है। बस 40%, 60% आपका लॉस जाएगा फिर भी प्रॉफिटेबल रहोगे। रीज़न क्या है, वन इस टू टू, ठीक है। आप 500 अगर दे रहे हो मार्केट को तो अगले दिन 1000 मार्केट से ले रहे हो। अगर आपका ऐसा ट्रेडिंग सेटअप है तो आराम से 40% में हो जाएगा। और लोग यहाँ क्या करते हैं ना फ्रेंड, कि लोग क्या करते हैं कि अगर एक TELEGRAM चैनल पे गए वहाँ देखें कि उनके लायक कुछ नहीं है, मतलब कि कोई ट्रेड दिया और वो ट्रेड लॉस चला गया, तो वो <laughs> उन्हें क्या लगेगा ना कि ये, ये ट्रेडर ऐसा है कि इन्हें इसे कुछ खुद नहीं आता है तो ये दूसरे को क्या सिखाएगा, और इस रीजन से वो क्या करते हैं कि दूसरा ट्रेडिंग चैनल जाते हैं। तो मैं ये बता दूं कि कोई भी होगा वो 100% दिन करेक्ट नहीं दे पाएगा, ठीक है। उसका भी कभी कभी ना कभी लॉस होगा, वो भी जो भी कॉल वगैरह देगा उसका भी लॉस होगा। इसलिए आप ये सब चीज़ ध्यान रखो, आप किसी को ब्लेम मत करो, आप अपना बैक टेस्टिंग पे ध्यान रखो। आप अगर किसी से कॉल भी लेते हो तो वो आपकी मर्जी है, लेकिन आप हमेशा बस अपना बैक टेस्टिंग पे ध्यान रखो। और जब भी कहीं भी कॉल लो या किसी से परचेस करो, ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि आप जो खरीद रहे हो क्यों खरीद रहे हो, ठीक है। अगर जैसे आपको पता ही नहीं कि आप दुकान गए और क्या खरीदने आए हो, तो बस ऐसा थोड़ी हो कि दुकान वाले से आपने पैसा दिया और आंख बंद करके उससे सामान ले लिया। आपको तो पता होना चाहिए कि आप खरीद क्या रहे हो।
इसलिए ये सब चीज़ आप ध्यान रखना। अब देखिए पोजिशनल की बात करता हूँ। पोजिशनल में क्या है कि फिफ्टी टू हंड्रेड परसेंट, ठीक है, परसेंट का बात हो रहा है यहाँ पे, आप ध्यान रखना फिफ्टी टू हंड्रेड परसेंट आपका टारगेट होना चाहिए। स्विंग में पंद्रह से तीस परसेंट और इंट्राडे में तीन से पाँच परसेंट, ठीक है, तीन से पाँच परसेंट बहुत बड़ा होता है, आप कैलकुलेट करके एक बार देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा आपके कैपिटल के हिसाब से, ठीक है। अब चलिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस सीखते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या होता है? Trailing SL and partial booking are very important for profit protection, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि मार्केट ऊपर जा रहा है, ठीक है, मार्केट यहाँ डे हाई को ब्रेक किया, ठीक है, यहाँ सपोर्ट लिया, आपने यहाँ पे एंट्री किया, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे। अब मार्केट जब यहाँ चल गया तब भी लोग नहीं निकलते, उसे उन्हें लगता और मार्केट ऊपर जाएगा, तो हम लोग को क्या करना है, प्रॉफिट को प्रोटेक्शन करना है। तो अपन क्या करेंगे, स्टॉप लॉस को ट्रेल करके यहाँ पे कर देंगे या फिर यहाँ पे कर देंगे, कहीं पे कर देंगे, मतलब कि हम लोग लॉस नहीं लेने वाले हैं, ठीक है। Partial booking if as risk to reward you earn double, ठीक है, अगर आप जितना भी रिस्क टू रिवार्ड लगाया अगर वो हो गया, आप डबल हो गया, तो आप फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक कर सकते हो। रेस्ट को आप होल्ड कर दो या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट अपना ऐसा लगा सकते हो। चलिए ये पूरा टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और बहुत कुछ आपको इस चैनल में सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, कमेंट करके हमें बताएं आपको वीडियो कैसा लगा और हमारा वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो।